हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका SG Food World में। आज मैं लाई हूँ आपके लिए बहुत ही टेस्टी डिलीशियस chocolate cake की रेसिपी। आप देख सकते हैं कितना स्पॉन्जी बना है। इस cake को आप हफ्ता भर आराम से स्टोर कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया और जल्दी बनने वाला cake है और इस cake को आप किसी भी ओकेज़न पे बना सकते हैं, चाहे बर्थडे हो, चाहे घर में पार्टी हो या सिर्फ cake खाने का मन हो। तो आइए देखते हैं टेस्टी डिलीशियस cake की रेसिपी। पर इसे बनाने से पहले अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। cake बनाने के लिए एक बाउल लीजिए और बाउल के ऊपर रखिए छलनी। अब एक एक करके हम सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स छान लेंगे। सबसे पहले आधा कप मैदा स्पून की मदद से अच्छे से छान लेंगे। ड्राई इंग्रेडिएंट्स को इसलिए छानने की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारा जो बैटर बने वो बहुत स्मूथ बने। अब ऐड करेंगे आधा टीस्पून coffee, पौना टीस्पून chocolate powder. सारी चीज़ों को अच्छे से छान लेंगे। आधा ही टीस्पून baking powder. आप देख सकते हैं जो थोड़े मोटे दाने हैं वो छलनी में ही रह गए हैं। इसे भी स्पून की मदद से दबा लेंगे ताकि ये पाउडर फॉर्म में आ जाए। अब सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हमने छान लिया है। अब बाउल में स्पून की मदद से मिक्स कर लेंगे। एक पार्ट रेडी है cake का। अब दूसरी तरफ ब्लेंडर में हम वेट इंग्रेडिएंट्स का बैटर बनाएंगे। तो सबसे पहले लेंगे एक अंडा और उसे तोड़कर डालेंगे ब्लेंडर में। अब डालेंगे एक चौथाई कप refind ऑयल। कोई भी एक कप सेट कर लीजिए और सारे इंग्रेडिएंट्स जिनकी मेजरमेंट मैं कप में बता रही हूँ वो सेट किए गए कप में मेजर करें। ऐड करेंगे पाउडर्ड sugar. आप बूरा भी ले सकते हैं जो बाज़ार से मिलता है, नहीं तो आप चीनी को मिक्सी में अच्छे से पीस लीजिए। अब ब्लेंड कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने ली है आधा कप से कम पाउडर्ड sugar. जिसे ज़्यादा मीठा पसंद है वो आधा कप ले सकते हैं। पाउडर्ड sugar को हम बाकी ड्राई इंग्रेडिएंट्स के साथ ना लेके वेट इंग्रेडिएंट्स के साथ इसलिए लेते हैं ताकि जब ये एग के साथ मिक्स हो तो cake अच्छे से फ्लफ़ी और सॉफ्ट बने।
अच्छे से ब्लेंड करने के बाद इसमें ऐड कर देंगे ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो हमने ऑलरेडी रेडी करके रखे हैं और उन्हें भी ब्लेंड कर लेंगे। अगर आपके पास ब्लेंडर नहीं है तो आप एक बाउल लीजिए और उसमें स्पून की मदद से या विस्क करके आप सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ब्लेंड हो चुका है, बहुत ही स्मूथ और अच्छा सा बैटर बन गया है। अब इसमें थोड़ी सी चेरीज ऐड कर देंगे। ये ऑप्शनल है। मैंने यहाँ पे ड्राइड रेड ग्रीन चेरी ली है। अब ब्लेंड कर लेंगे। बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है। माइक्रोवेव को हम प्रीहीट कर लेते हैं 180 डिग्री सेल्सियस पे। जब तक माइक्रोवेव प्रीहीट होता है, तब तक हम एक आखिरी काम कर लेते हैं। एक मीडियम साइज़ का बेकिंग पैन लेंगे और उसे refind ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। ऐसा करने से cake आसानी से डीमोल्ड हो जाएगा और बॉटम पे चिपकेगा नहीं। इसमें डालेंगे cake का बैटर जो हमने तैयार किया था। cake की लुक को इन्हेंस करने के लिए ऊपर से ऐड की है मैंने ग्रीन और रेड चेरी। आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं या फिर स्प्रिंकलर्स। जैसे चाहें आप अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और दो से तीन बारी किचन की शेल्फ पे ही डैप करेंगे ताकि जो मिक्सचर है इवनली स्प्रेड हो जाए। माइक्रोवेव प्रीहीट हो चुका है। अब बैटर को बेक करेंगे 180 डिग्री सेल्सियस पे 25 मिनट्स के लिए। 25 मिनट हो चुके हैं। अब देखते हैं हमारा cake सही से बेक हुआ है या नहीं। मैंने यहाँ पे एक टूथपिक ली है और उसे मैं cake के अंदर डाल के देख रही हूँ। अगर ये बिल्कुल क्लीन आती है तो मतलब हमारा cake बिल्कुल सही बेक हुआ है। देखिए, टूथपिक बिल्कुल क्लीन है। cake बेक हो चुका है। बहुत ही फ्लफ़ी cake बना है। इसे 10 से 15 मिनट ठंडा होने दें और फिर प्लेट पर डीमोल्ड कर लें। ये ट्राइड एंड टेस्टेड recipe है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आप सबको ये recipe. लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। मिलेंगे ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।